साउथ इंडियन स्टार्स अब एक एक करके बॉलीवुड एक्टर्स की बखियां उधेड़ रहे हैं। पहले सलमान खान, फिर रणवीर सिंह और अब आमिर खान को धूल चटाने के लिए साउथ सिनेमा ने कमर कस ली है। पिछले दिनों सलमान खान और उनके जीजा आयुष शर्मा की film Antim the final truth box office पर औंधे मुंह गिर गई थी। साउथ फिल्म जय भीम के आगे सलमान की फिल्म अंतिम पानी मांग गई थी। जय भीम की चर्चा सिर्फ भारत ही नहीं बल्कि ऑस्कर तक हुई। इसके बाद अल्लू अर्जुन की फिल्म पुष्पा और रणवीर सिंह की फिल्म तिरासी के बीच कड़ी टक्कर हुई। दो सौ सत्तर करोड़ में बनी तिरासी ने पुष्पा के आगे घुटने टेक दिए। जहां पुष्पा ने साढ़े तीन सौ करोड़ रुपए की कमाई की, वहीं तिरासी मुश्किल से सौ करोड़ का आंकड़ा छू पाई। इतनी बड़ी बड़ी फिल्मों के फ्लॉप होने के बाद बॉलीवुड में अब दहशत बैठ गई है। बॉलीवुड की ऐसी हालत देखकर अब आमिर खान को पसीना आ गया है। आमिर खान कन्नड़ एक्टर यश की film K G F chapter two से खासा डरे हुए हैं। दरअसल आमिर अपनी फिल्म इस साल अप्रैल में रिलीज कर रहे थे, लेकिन जैसे ही उन्हें पता चला कि kgf टू भी अप्रैल में रिलीज हो रही है, उन्होंने फटाफट अपनी फिल्म की रिलीज डेट को आगे बढ़ा दिया। आजकल साउथ इंडियन की ज्यादातर फिल्में हिंदी में डब होकर रिलीज हो रही हैं। हिंदी दर्शकों में भी इन फिल्मों की खूब मांग बढ़ रही है। दर्शक भी अब बॉलीवुड फिल्मों को छोड़कर साउथ की फिल्में देखने जा रहे हैं। बॉलीवुड इस बात को लेकर बहुत परेशान है, लेकिन इसमें दर्शकों का नहीं बल्कि बॉलीवुड का दोष है, क्योंकि वो ऐसी कोई फिल्म ही नहीं बना पा रहे जो दर्शकों को अपनी तरफ खींच पाए। अगर ऐसे ही चलता रहा तो वो दिन दूर नहीं जब बॉलीवुड को अपना बोरिया बिस्तर भी समेटना पड़ेगा। फिलहाल आपको क्या लगता है, अपनी राय हमें कमेंट में दीजिए और ज्यादा ऐसी अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।